हेलो दोस्तों, Ars Study Point channel पर आपका स्वागत है। आप सभी जानते हैं कि आज 5 AUGUST 2020 बहुत ही ऐतिहासिक दिन है। इस दिन का इंतज़ार करोड़ों भक्त 500 सदी से कर रहे थे। आप सभी जानते हैं कि एक समय अयोध्या में रा-, भगवान राम का राजपाट चलता था, लेकिन पिछले कई वर्षों से श्री राम की मूर्ति तंबू में थी। अपने ही राज्य में भगवान राम के रहने के लिए घर नहीं था। लेकिन आज वो ऐतिहासिक दिन है जब राम मंदिर का शिलान्यास कानूनी रूप से किया गया। आज मैं इस वीडियो में आप सभी को बताने वाली हूँ राम मंदिर से जुड़ी वो हर बात जिसको जानना आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए वीडियो लास्ट तक देखें। इससे पहले भी हमने एक वीडियो अयोध्या राम मंदिर से संबंधित बनाया था। अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप देख सकते हैं। साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा F B group, Telegram channel तथा ट्विटर का लिंक दिया गया है, आप ज्वाइन कर लें। ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करें तथा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे हमारे चैनल का हर अपडेट का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए प्रश्न स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, अयोध्या राम जन्मभूमि पूजा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का स्वागत कितने कलश से किया गया? अयोध्या राम जन्मभूमि पूजा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का स्वागत कितने कलश से किया गया? ऑप्शन ए है इक्यावन सौ, ऑप्शन बी है पच्चीस सौ, ऑप्शन सी है बावन सौ, ऑप्शन डी है पचपन सौ। इसका आंसर होगा ए इक्यावन सौ। ध्यान रखिएगा, अयोध्या राम जन्मभूमि पूजा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का स्वागत इक्यावन सौ कलश से किया गया। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयोध्या राम जन्मभूमि पूजन का शुभ मुहूर्त कब था? ऑप्शन ए है बारह बजकर चौवालीस मिनट में दोपहर में, ऑप्शन बी है बारह बजकर पंद्रह मिनट दोपहर में, ऑप्शन सी है बारह बजकर तीस मिनट दोपहर में, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा ए बारह बजकर चौवालीस मिनट दोपहर में। ध्यान रखिएगा, अयोध्या राम जन्मभूमि पूजन का शुभ मुहूर्त दोपहर बारह बजकर चौवालीस मिनट में था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयोध्या राम जन्मभूमि परिसर में भूमि पूजन में सुरक्षा का कमान किसने संभाली? ऑप्शन ए है एसपीजी ने, ऑप्शन बी है बीएसएफ ने, ऑप्शन सी है सीआरपीएफ ने, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा ए एसपीजी ने। ध्यान रखिएगा, अयोध्या राम जन्मभूमि परिसर में भूमि पूजन में सुरक्षा का कमान एसपीजी ने संभाली। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयोध्या राम जन्मभूमि पूजन में भगवान रामलला को किस रंग के वस्त्र पहनाए गए थे? ऑप्शन ए है हरा रंग, ऑप्शन बी है भगवा रंग, ऑप्शन सी है लाल रंग, ऑप्शन डी है गुलाबी रंग। इसका सही आंसर होगा ए और बी दोनों। ध्यान रखिएगा, अयोध्या राम जन्मभूमि पूजन में भगवान राम रामलला को हरा रंग तथा भगवा रंग दोनों कलर के वस्त्र पहनाए गए थे। ध्यान रखिएगा, अयोध्या राम जन्मभूमि पूजन में भगवान रामलला को हरा रंग और भगवा रंग दोनों रंग के वस्त्र पहनाए गए थे। इसका आंसर होगा ए और बी दोनों। अब आते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने साल बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अयोध्या राम जन्मभूमि परिसर में गए थे? ऑप्शन ए है पैंतीस साल बाद, ऑप्शन बी है पच्चीस साल बाद, ऑप्शन सी है अठारह साल बाद, ऑप्शन डी है उनतीस साल बाद। इसका सही आंसर होगा डी उनतीस साल बाद। ध्यान रखिएगा, उनतीस साल बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अयोध्या राम जन्मभूमि परिसर में गए थे। साथ ही ध्यान रखिएगा, इसके पहले भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अयोध्या गए थे, लेकिन उन्होंने अयोध्या राम जन्मभूमि परिसर से 24 किलोमीटर की दूरी बनाए रखी। साथ ही ध्यान रखिएगा, राम जन्मभूमि पूजा के लिए सुरक्षा के कड़े बंदोबस्त किए गए थे। राम जन्मभूमि परिसर और आसपास के इलाके को रेड जोन घोषित कर दिया गया था और सुरक्षा के लिहाज से सिक्योरिटी कोड से एंट्री का प्रबंध किया गया था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम मंदिर कितने महीने में बनकर तैयार होगा? ऑप्शन ए है बारह महीने में, ऑप्शन बी है चौबीस महीने में, ऑप्शन सी है बत्तीस महीने में, ऑप्शन डी है अठारह महीने में। इसका सही आंसर होगा सी बत्तीस महीने में। ध्यान रखिएगा, अयोध्या राम जन्मभूमि पर राम मंदिर बत्तीस महीने अर्थात दो साल आठ महीने में बनकर तैयार होगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम मंदिर के कितने द्वार होंगे? ऑप्शन ए है तीन, ऑप्शन बी है चार, ऑप्शन सी है पाँच, ऑप्शन डी है छः। इसका सही आंसर होगा बी चार। ध्यान रखिएगा, अयोध्या राम मंदिर के चार द्वार होंगे। साथ ही ध्यान रखिएगा, ये चारों द्वार चार दिशाओं में खुलेंगे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम मंदिर में कितने तल होंगे? ऑप्शन ए है तीन, ऑप्शन बी है चार, ऑप्शन सी है पाँच, ऑप्शन डी है छः। इसका आंसर होगा तीन, ए, ऑप्शन नंबर ए।
ध्यान रखिएगा, राम मंदिर में तीन तल होंगे। राम मंदिर में तीन तल होंगे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम मंदिर में कितने मंडप होंगे? ऑप्शन ए है तीन, ऑप्शन बी है चार, ऑप्शन सी है पाँच, ऑप्शन डी है छः। इसका सही आंसर होगा सी, पाँच। राम मंदिर में पांच मंडप होंगे। ध्यान रखिएगा, राम मंदिर में तीन तल और पांच मंडप होंगे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम मंदिर की ऊंचाई कितनी होगी? ऑप्शन ए है डेढ़ सौ फीट, ऑप्शन बी है नब्बे फीट, ऑप्शन सी है एक सौ इकसठ फीट, ऑप्शन डी है एक सौ चालीस फीट। इसका सही आंसर होगा सी, एक सौ इकसठ फीट। ध्यान रखिएगा, अयोध्या राम मंदिर की ऊंचाई एक सौ इकसठ फीट होगी। इसमें चार द्वार होंगे, तीन तल होंगे तथा पांच मंडप होंगे और इसकी इसकी ऊंचाई एक सौ इकसठ फीट होगी। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम मंदिर परिसर के कितने एकड़ में राम कथा कुंज बनेगा? राम मंदिर परिसर के कितने एकड़ में राम कथा कुंज बनेगा? ऑप्शन ए है पचास एकड़, ऑप्शन बी है पैंतालीस एकड़, ऑप्शन सी है साठ एकड़, ऑप्शन डी है बीस एकड़। इसका सही आंसर होगा बी, पैंतालीस एकड़। ध्यान रखिएगा, अयोध्या राम मंदिर परिसर के पैंतालीस एकड़ में राम कथा कुंज बनेगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयोध्या राम मंदिर में कितने स्तंभ होंगे? ऑप्शन ए है दो सौ पचास, ऑप्शन बी है तीन सौ, ऑप्शन सी है तीन सौ छाछठ, ऑप्शन डी है एक सौ पचास। इसका आंसर होगा सी, तीन सौ छाछठ। अयोध्या राम मंदिर में तीन सौ छाछठ स्तंभ होंगे। साथ ही ध्यान रखिएगा, इस मंदिर को दुनिया के बेहतरीन मंदिरों में गिना जाएगा। इस भव्य मन, राम मंदिर के स्तंभों में किसी भी तरह के लोहे का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। ध्यान रखिएगा, अयोध्या राम मंदिर के स्तंभ में किसी तरह का लोहे का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। अब आते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयोध्या राम मंदिर परिसर में निम्न में से क्या बनाने का प्रस्ताव है? ऑप्शन ए है धर्मशाला, ऑप्शन बी है गौशाला, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा सी, ए और बी दोनों। ध्यान रखिएगा, अयोध्या राम मंदिर के परिसर में धर्मशाला और गौशाला दोनों बनाने का प्रस्ताव है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयोध्या राम मंदिर भूमि पूजन के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस धातु के बने फावड़े और कन्नी का इस्तेमाल किए? ऑप्शन ए है सोना, ऑप्शन बी है चांदी, ऑप्शन सी है पीतल, ऑप्शन डी है लोहा। इसका आंसर होगा बी चांदी। ध्यान रखिएगा, अयोध्या राम मंदिर भूमि पूजन के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चांदी से चांदी धातु के बने फावड़े और कन्नी का इस्तेमाल किए। साथ ही ध्यान रखिएगा, अयोध्या में पहुंचने के बाद सबसे पहले नरेंद्र मोदी हनुमानगढ़ी जाकर बजरंगबली की पूजा अर्चना किए। वहां पीएम नरेंद्र मोदी को चांदी का मुकुट, पगड़ी और राम नाम छपा शॉल भेंट किया गया। अब आते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयोध्या राम जन्मभूमि राम मंदिर का नींव रखने का शुभ मुहूर्त कितने देर का था? ऑप्शन ए है 20 सेकेंड, ऑप्शन बी है 30 सेकेंड, ऑप्शन सी है 32 सेकेंड, ऑप्शन डी है 40 सेकेंड। इसका सही आंसर होगा सी 32 सेकेंड। ध्यान रखिएगा, अयोध्या राम जन्मभूमि पर राम मंदिर का नींव रखने का शुभ मुहूर्त 32 सेकेंड का था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयोध्या राम जन्मभूमि के भूमि पूजन में कितने प्रतिष्ठित अतिथियों को आमंत्रित किया गया था? ऑप्शन ए है 175, ऑप्शन बी है 180, ऑप्शन सी है 200, ऑप्शन डी है 140। इसका आंसर होगा ए 175। ध्यान रखिएगा, अयोध्या राम जन्मभूमि के भूमि पूजन में 175 प्रतिष्ठित अतिथियों को आमंत्रित आमंत्रित किया गया था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयोध्या राम मंदिर परिसर में किस प्रकार के पौधे का रोपण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया? ऑप्शन ए है पारिजात, ऑप्शन बी है हरसिंगार, ऑप्शन सी है रात की रानी, ऑप्शन डी है उपर्युक्त सभी। इसका आंसर होगा डी उपर्युक्त सभी। ध्यान रखिएगा, अयोध्या राम मंदिर के परिसर में पारिजात नामक पौधे का रोपण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया। ध्यान रखिएगा, पारिजात को ही हरसिंगार और रात की रानी कहा जाता है। साथ ही ध्यान रखिएगा, पारिजात का पेड़ बहुत खूबसूरत होता है। पारिजात के फूल को भगवान हरि के श्रृंगार और पूजन में प्रयोग किया जाता है, इसलिए इस मनमोहक और सुगंधित पुष्प को हरि हर श्रृंगार के नाम से भी जाना जाता है। हिंदू धर्म में इस वृक्ष का बहुत महत्व माना जाता है। ऐसा भी मान्यता है कि पारिजात को छूने मात्र से व्यक्ति की थकान मिट जाती है। ये फूल रात में ही खिलता है और सुबह होते ही सारे फूल झड़ जाते हैं, इसलिए इसे रात की रानी भी कहा जाता है।
यह फूल पश्चिम बंगाल का राजकीय पुष्प भी है। ध्यान रखिएगा, पारिजात पश्चिम बंगाल का राजकीय पुष्प भी है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयोध्या राम मंदिर भूमि पूजन में कितने संत शामिल हुए? ऑप्शन ए है 130, ऑप्शन बी है 135, ऑप्शन सी है 140, ऑप्शन डी है 145। इसका आंसर होगा बी 135। ध्यान रखिएगा, अयोध्या राम मंदिर भूमि पूजन में 135 संत शामिल हुए। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयोध्या राम मंदिर भूमि पूजन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कितने शिलाओं को स्थापित किए? ऑप्शन ए है आठ, ऑप्शन बी है नौ, ऑप्शन सी है दस, ऑप्शन डी है ग्यारह। इसका सही आंसर होगा बी नौ। ध्यान रखिएगा, अयोध्या राम मंदिर भूमि पूजन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नौ शिलाओं को स्थापित किए। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, श्री राम जन्मभूमि पूजन में कितने परंपराओं के संतों को शामिल किया गया? ऑप्शन ए है पैंतीस, ऑप्शन बी है छत्तीस, ऑप्शन सी है सैंतीस, ऑप्शन डी है अड़तीस। इसका सही आंसर होगा बी छत्तीस। ध्यान रखिएगा, श्री राम जन्मभूमि पूजन में छत्तीस परंपराओं के संतों को शामिल किया गया। थैंक यू दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे चैनल का हर अपडेट का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।